नासा ने मंगल ग्रह पर करीब 122 ग्राम आक्सिजन पैदा करने में कामिया भी हासिल की है इसके जरिये एक चोटा सा डौगी करीब 10 घंटे तक सास ले सकता है नासा परसीवरिंस के मौक्सिक इंस्टूमेंट की मदद से मंगल के वातावरन में आक्सिजन पैदा किया गया है इससे वेग्यानिक उतार पर खास कामिया भी बताया जा रहा है नासा के परसीवरिंस रोवर ने 2021 में मंगल की सता पर लैंड किया था यह रोवर मंगल से सैंपल इकटा कर रहा है मंगल गर्ण से सैंपल से वापसी के लिए नासा काम कर रहा है और 2030 तक उन सैंपल की वापसी के लिए مشन लांच कर सकता है नासा की यह कामयावी इसलिए भी खास है क्योंकि धर्ती से करीब 40 करोड किलो मीटर दूर आक्सिजन पैदा किया गया है इस काम्याबी से लंबे समय तक मानव मिशन का राष्टा खुलता है इसके जरीए धर्ती से कम इंधन ले जाने की जरूरत होगी आक्सि इंस्ट्रूमेंट ने कार्बन डायोकसाइड की कड़ों को तोड़ कर आक्सिजन पैदा करने में काम्याबी हासिल की है नासा का कहना है कि इस तरह से आक्सिजन अगर प्रचूर मात्रा में मिली तो अंतरिक्ष यात्रियों के लिए सांस लेने का आधार बनेगा